Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं सुनीता। आज मैं लाई हूं आप सबके लिए अदरक वाली चाय की रेसिपी। आप सोच रहे होंगे ये क्या मजाक है, अदरक वाली चाय बनाना किसे नहीं आती। हमारे घर में तो सुबह शाम दो बार चाय बनती है। हाँ जी, हर इंडियन घर में कम से कम दो बार तो चाय बनती ही है और सभी को चाय बनाना आता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा ऐसे भी बहुत लोग हैं जिन्हें चाय बनानी नहीं आती। जैसे कि ये मेरा बेटा, अभी दो दिन पहले मैं बीमार थी तो ये चाहता था कि मेरे लिए चाय बनाकर पिलाए। पहली बार किचन में गया, यूट्यूब में सर्च करने लगा कि चाय कैसे बनाएं। यूट्यूब में वैसे तो भरी पड़ी है चाय की रेसिपी, मैंने भी अपनी sony's kitchen चैनल पर डाल रखा है। लेकिन जो 12-13 साल के बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे हैं, जो टीनेजर पहली बार किचन में जाते हैं, उन्हें इजीली समझ आए ऐसी रेसिपी शायद इसे नहीं मिली। तो ये जैसे तैसे चाय तो बना लिया और चाय ठीक ठाक बन भी गई थी। और ये सब आके मेरे साथ शेयर करने लगा, मम्मा अपने sony's kitchen चैनल पर बहुत सारी रेसिपीज तो डाल रखा है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि मेरे जितना आ, एक छोटा बच्चा या 12-13 साल का बच्चा है या फिर कोई टीनेजर जो पहली बार किचन में जाता है, तो क्या वो लोग बना सकेंगे आपकी रेसिपी? आपने ऐसी बेसिक रेसिपीज क्या डाल रखा है, जैसे कि छोटी-छोटी भूख के लिए मैगी या फिर रोटी गोल कैसे बनाए। जैसे कि सिचुएशन है, दो साल से लॉकडाउन बार-बार हो रहा है, बच्चे हॉस्टल में है और कभी-कभी अकेले घर पर है, उन्हें भूख लगती है तो ऑर्डर तो कर नहीं सकते। अगर घर पर कुछ बनाकर खाना चाहिए, बेसिक खाना बनाना नहीं आता है, तो ऐसी बेसिक रेसिपीज शेयर करनी चाहिए। ये मुझे इसने आइडिया दिया और मुझे भी लगा कि ये सही बात है। हम तो खाना बनाना बहुत कुछ रेसिपी सिखा देते हैं, लेकिन ऐसी बेसिक रेसिपीज जो एक 12-13 साल का बच्चा बना ले, तो ये सोचकर मैं आज ये चाय की रेसिपी लाई हूँ। और मुझे बहुत सारी कमेंट भी आती है छोटे बच्चों की कि मैम आप ऐसी इजी रेसिपी शेयर करें जो कि हम बना ले, हमें खाना बनाने में इंटरेस्ट है लेकिन इतना तामझाम हम कर नहीं सकते। तो चलिए बहुत ज़्यादा हो गई अभी बातें, बनाते हैं चाय।
सबसे पहले एक इंच का अदरक लेंगे। अदरक में मिट्टी लगी हुई होती है, अदरक को अच्छे से धो ले, फिर इसे छील करके हमाम दस्ता में डालकर इसे कूट ले या फिर चाकू के सहायता से इसे काट करके भी ले सकते हैं। अब चलिए चाय बनाते हैं। चाय बनाने के लिए चाय का बर्तन ले ले, फ्लेम को ऑन करें। मैं यहाँ पे दो कप चाय की मेज़रमेंट बता रही हूँ। तो एक कप हम डालेंगे पानी और कुटी हुई अदरक, और यहाँ पर मैं थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल रही हूँ। आपके पास अगर इलायची पाउडर है तो आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल दे, अगर नहीं है तो दो, दो से तीन इलायची को कूट कर डाल सकते हैं या फिर इसे बिना डाले भी बना सकते हैं। दो छोटे चम्मच डालेंगे चाय पत्ती। दो कप चाय के लिए दो छोटे चम्मच चाय पत्ती डालें। दो छोटे चम्मच मैं चीनी डाल रही हूँ। अगर मीठा थोड़ा सा ज़्यादा पसंद करते तो एक छोटी चम्मच और चीनी डाल सकते हैं। अब इसे एक से दो मिनट पकने देंगे।
अदरक अच्छे से पक जाए तभी इसमें दूध डालें, नहीं तो कभी-कभी दूध फट जाती है। तो एक कप हम डालेंगे दूध। एक कप पानी में एक कप दूध जाएगा, दोनों की मेज़रमेंट सेम होगी। तो अब ये चाय को हम पकने देंगे। फ्लेम को मीडियम पे रखें, हाई फ्लेम पे अगर चाय को पकाने जाएंगे तो ये उबल कर गिर सकती है। तो मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएं और बीच-बीच में थोड़ा सा चलाते रहे। जब तक चाय पत्ती अच्छे से पक ना जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। करीब दो मिनट लगेगा।
तो ये लीजिए, चाय तैयार हो चुका है। फ्लेम को बंद कर दे और चलिए ये चाय को छान करके सर्व करते हैं। चाय को या तो बिस्किट के साथ सर्व करें या फिर ऐसे ही सर्व करें। बहुत ही टेस्टी और इजी चाय है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी हेल्पफुल लगी हो। अगर हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर ले।
तो बच्चों, उम्मीद है आपको चाय बनानी आ गई होगी। और ऐसी कौन सी इजी रेसिपीज आपको इस चैनल पर चाहिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आज की रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें। चलिए मिलती हूँ एक और इजी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.